Hello friends, good evening. कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों से मैं कला वर्ग का टेस्ट लूंगा special UP B.Ed entrance exam 2021 के लिए। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 10। अगर आप लोग 10 में से 7+ क्वेश्चन करेक्ट कर लेते हैं तो आप लोगों की तैयारी अच्छी है और आप लोग इस एग्जाम को आसानी से क्लियर कर सकेंगे। तो चलिए इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यथार्थतः मंत्रिपरिषद तब तक पद पर बना रहेगा जब तक कि उसे डॉट डॉट का विश्वास प्राप्त हो। किसका विश्वास प्राप्त हो ये आपको बताना है, राष्ट्रपति का या प्रधानमंत्री का या संसद का या लोकसभा का। फटाफट इस क्वेश्चन का सही जवाब दें आप लोग कमेंट बॉक्स में, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो मंत्रिपरिषद तब तक पद पर बना रहेगा जब तक कि उसे लोकसभा का विश्वास प्राप्त हो। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अगला प्रश्न, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला कौन है? यहाँ पे हाई कोर्ट की बात हो रही है और केवल न्यायाधीश, ठीक है, मुख्य न्यायाधीश नहीं, केवल न्यायाधीश की बात यहाँ पे हो रही है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। दो ऑप्शन इसमें दिए गए हैं कंफ्यूज करने वाले। तो देखिए, अगर केवल न्यायाधीश की बात करें और वो भी हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय की बात करें तो वो होंगी अन्ना चंडी। ऑप्शन जो है ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बात करें उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तो वो थी लीला सेठ, प्रथम महिला। अगर बात करें उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी, तो फातिमा बीबी जो हैं सुप्रीम कोर्ट की फर्स्ट फीमेल चीफ जस्टिस थी। तो ऑप्शन इसका जो करेक्ट होगा ऑप्शन ए, और लीला सेठ चीफ जस्टिस यानी कि मुख्य न्यायाधीश पूछे तब होगा हाई कोर्ट का। ओके, तो भूलना नहीं, कंफ्यूज नहीं होना है। अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, प्रत्येक समाजवादी सिद्धांत का लक्ष्य निम्नलिखित में से किस प्रकार की आर्थिक समानता को लाना होता है? फटाफट बताइए किस प्रकार की आर्थिक समानता को लाना होता है। तो वो है सामाजिक समानता। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी अखिल भारतीय सेवा नहीं है? फटाफट बताएं कौन सी जो है अखिल भारतीय सेवा नहीं है। तो देखिए, भारतीय प्रशासनिक सेवा ये तो अखिल भारतीय सेवा है, भारतीय पुलिस सेवा ये भी अखिल भारतीय सेवा है, भारतीय ऑडिट एवं अकाउंट सेवा ये क्या है, अखिल भारतीय सेवा नहीं है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से सबसे अधिक प्रभावित थे? ये आपको बताना है किस देश के संविधान से सबसे अधिक प्रभावित थे।
तो वो देश है आपका आयरलैंड, आयरलैंड का संविधान। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पंचवर्षीय योजनाओं के इतिहास में भारत की सर्वाधिक असफल योजना किस योजना को माना जाता है? वो कौन सी योजना है? द्वितीय या तृतीय या छठी या सातवीं? फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताएं। तो सर्वाधिक असफल योजना मानी जाती है भारत की, वो है तितली योजना। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? तो वो बनाए थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने सबसे पहले अपनी राजधानी पाटलिपुत्र को बनाए थे, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सूर्यवंश का हिंदू प्रधानमंत्री हेमू पहले रेवाड़ी के बाजार में नमक बेचा करता था, मगर वह बहुत प्रतिभा संपन्न था। उसने अपने जीवन में लड़ी गई 24 लड़ाइयों में से 22 को जीता था। हेमू ने किस उपलब्धि में विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, ये आपको बताना है। तो ये जो अपनी उपलब्ध यानी कि विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, ये किसके उपलक्ष्य में? तो ये आगरा तथा दिल्ली पर अधिकार करने के उपलक्ष्य में जो है विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमाओं ने विरोध किया? फटाफट बताइए कौन से वो सुल्तान हैं। तो वो सुल्तान है Alauddin Khilji. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। अभी एक क्वेश्चन और पूछूंगा, उसका भी जवाब आप लोग को कमेंट बॉक्स में ही देना है। ये रहा लास्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। यहाँ पे वायुमंडल परत दी गई हैं और यहाँ पे क्रियाएं दी गई हैं इधर, तो सही से मिलान कीजिए। आपको यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन दिया गया है, तो फटाफट बताइए कौन सा इसका सही ऑप्शन होगा करेक्ट वाला। तो देखिए क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल जो की क्रियाएं होती हैं वो होती हैं वायु की जो है क्षैतिज धारा का प्रवाह, यहाँ पे सॉरी समान ताप पर पतन दर होगा, ठीक है। उसके बाद समताप मंडल की जो होती हैं वो क्रियाएं होती हैं वायु की क्षैतिज धारा का प्रवाह। उसके बाद ओजोन मंडल, ओजोन मंडल की जो क्रियाएं होती है वो होती है पराबैंगनी किरणों का अवशोषण। आयन मंडल का जो क्रियाएं होती हैं वो होती है विद्युत चुंबकीय किरणों का परावर्तन। तो इसमें ए का 4 जा रहा है तो ए का 4 इसमें भी दिया गया है, इसमें 4 दिया गया है। उसके बाद जो है बी का जो है 4 में जा रहा है, ठीक है, बी का 3 में यहाँ पे जा रहा था तो इसमें भी 3 है। उसके बाद सी का किस में जा रहा था, सी के 2 दूसरा में जा रहा था, तो दूसरा ये वाला सही हो जाएगा। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि ये आप लोगों के लिए प्रश्न है, सदाबहार वर्षा वन पाए जाते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं ये आपको बताना है।
तो सदाबहार वर्षा वन पाए जाते हैं ब्राजील में। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे 11 क्वेश्चंस और 11 क्वेश्चंस में से आपकी जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं तो आप लोग अपना नाम स्कोर जरूर से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही डेली टेस्ट की वीडियोस पाने के लिए चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, आपको इस चैनल के माध्यम से निश्चित ही मदद मिलेगी। फ्रेंड्स कल से जो आपकी वीडियोस आएंगी वो ज़्यादातर रीजनिंग की आएंगी एंड टॉपिक वाइज की ज़्यादा क्लासेस होंगी कल से, ठीक है। अब जो है 2 से 3 दिन आपकी जो है प्रैक्टिस सेट की क्लासेस नहीं चलेंगी, केवल रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट की आएगी। उसके बाद टॉपिक वाइज क्लासेस की जो है नोट्स वाली वीडियोस कल से स्टार्ट हो जाएंगी। मिलते हैं कल, thank you.